In association with Kutumb App मुख्य मंतरी नितीश कुमार कुरोना संक्रमन की चपेट में होने की वज़े से होम आईसोलेशन में है और अभी हमारी मौजूदगी भी उनके आवास के ठीक बाहर है आप पीछे देख पा रहे होंगे कि एक अने मार गही है और यहीं पर मुख्य मंतरी नितीश कुमार रहते हैं यहीं C.M. आवास रहते हैं जो भी मुख्य मंतरी होगा बिहार का वो यहीं रहेगा लेकिन कुछ खबरे ये दावा कर रही है कि खरमास के बाद यानि जब मुख्य मंत्री इतीश कुमार सही सलामत हो जाएंगे, कुरोना संक्रमन की चपेट से बाहर आ जाएंगे, तब वो इस आवाज से निकल कर साथ नंबर के बंगले में शिफ्ट हो सकते हैं. अब ये साथ नंबर बंगला क्या है, क्यूं है, क्यूं वहाँ मुख्य मंत्री शिफ्ट हो रहे हैं, क्यूं साथ नंबर बंगला उनके लिए खास है, ये सब कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में. सर्कुलर रोड का यही वो साथ नंबर बंगला है, जिसकी हर तरफ चर्चा है, और कुछ दिनों से खबरे ये जोर पकड़ रही है, कि मुख्य मंत्री नितीश कुमार खरमास के बाद यहां शिफ्ट हो सकते हैं. फिल्हाल मुख्य मंत्री नितीश कुमार को कोरोना संक्रमन है, कोरोना की चपेट में है, लेकिन जैसे ही उनकी स्थिती सुद्रेगी और वो कोरोना की संक्रमन के चपेट से बाहर आएंगे, वैसे ही खबर ये बताई जा रही है, कि वो इस साथ नंबर बंगले में होंगे, जैसा कि रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है, इससे पहले भी वो यहां शिफ्ट हो चुके हैं, वो यहां रह चुके हैं, बात साल 2014 की है, जब मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने अपने पत से स्थीफा दिया था, और बतार पूर्व मुख्य मंत्री उन्हें उत्तल पुथल देखने को मिला, महागडबंदन की पूरी रणनीती यहीं बनाई गई, बीजेपी को एक चुनौती मुख्य मंत्री नितीश कुमार ने कहें, तो इसी बंगले से दिया, पधान मंत्री नरेंदर मोदी को चुनौती देने की बात, जो पूरी रणनीती गई, तब जेडियू, आरजेडी, कॉंग्रिस, जो मिलकर महागडबंदन बना, वो इसी बंगले से बनाया गया, यानि इस बंगले का जो महत्व है, इस बंगले का जो रोल है, वो काफी जादा रहा, और साल 2015 में जो सरकार बनी, महागडबंदन की, उसकी पीछे की पूरी यहां शिफ्ट होने की बाद, जब से तूल पकड़ने लगी है, तब से राजनितिक रूप से भी इसे देखा जा रहा है, क्यामरवान आनंद के साथ, प्रेणा बिहार तक झाल